हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजीत और आप आज आपके लिए लाया हूं Types Of Set. तो आज देखेंगे हम Types Of Set. तो डिफरेंट टाइप्स का डिफरेंट टाइप का सेट है यहाँ पे। तो पहला जो टाइप्स पढ़ेंगे हम सेट के बारे में तो वो है Empty set, जिसको हम लोग रिक्त समुच्चय भी कहते हैं। ये होता क्या है, ऐसा सेट जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं हो। क्या होगा, कोई ऐसा सेट या कोई ऐसा मेंबर, कोई भी ऐसा सेट जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं हो, उस सेट को हम लोग बोलेंगे Empty set. तो ये देखिए इसका डेफिनेशन हो जाएगा ए सेट हैविंग नथिंग, मतलब कुछ भी नहीं है, ऐसा सेट जिसमें कुछ भी नहीं है या जिसके पास कुछ भी नहीं है, तो वो सेट हो जाएगा आपका Empty set. तो लिखा हुआ ऐसा सेट जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं हो, रिक्त समुच्चय कहलाता है। एग्जाम्पल देखेंगे तो चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल से पहले देखते हैं इसको जो हम लोग Empty set को वॉइड सेट भी कहा जाता है। इसको Empty set को वॉइड सेट भी बोला जाता है और नल सेट भी बोला जाता है। Empty set का और भी नाम है, जैसे आप लोग का भी नाम, हम लोग का भी नाम होता है, एक से ज़्यादा निक नेम, उसी तरह से Empty set का भी नाम होता है। एक वॉइड सेट हो गया, दूसरा हो गया आपका नल सेट। तो नाम से ही ये वॉइड मतलब खाली या एम्प्टी मतलब रिक्त हो गया या खाली सेट जिसमें एक भी एलिमेंट आपका नहीं हो। इसको अब इसको डिनोट कैसे करते हैं हम लोग, ये सिंबल है फाई का, फाई से डिनोट करते हैं। किससे करते हैं, फाई से करते हैं, या एक सिंपल करली ब्रैकेट से। इसमें एक भी एलिमेंट नहीं रहेगा, ये सिंपल ब्रैकेट है। या तो आप इससे डिनोट कर सकते हैं इसको या इससे कर सकते हैं। अब जैसे एग्जांपल में देखते हैं हम लोग इसका कि एग्जांपल है कि collection of even prime number greater than two, collection of even prime number greater than two, मतलब कलेक्शन जो है, मतलब आपका ये समूह हो जाएगा किसका, प्राइम नंबर का, लेकिन इवन होगा वो, लेकिन ग्रेटर देन टू की बात कर रहा है। तो आप लोग को पता होगा, इससे पहले वाले क्लास में भी बताए थे हम कि टू जो है आपका ओनली इवन प्राइम नंबर है, मतलब दो जो है आपका विषम सम संख्या अभाज्य, सम अभाज्य संख्या जो है सिंगल टू ही होता है। इसके अलावा सम में इवन नंबर में और भी संख्या नहीं है कोई जो आपका प्राइम हो। तो ये चाहे छोटा हो या बड़ा हो, ये सिंगल है। क्या है, टू यूनिक है। अगर इवेन नंबर की बात करते हैं आप लोग, तो इवेन नंबर में ये टू जो है आपका, ये टू जो है वो यूनिक है, इसके अलावा कोई भी इवेन नंबर प्राइम नहीं है। तो ये आप छोटा भी नहीं हो सकता इससे और बड़ा भी नहीं हो सकता, यह सिंगल है। तो अब जब देख रहे हैं कि collection of even prime number greater than two, तो क्या हो जाएगा, अब लिखे two is only even prime number, मतलब टू से ना तो ग्रेटर देन है ना ही लेस देन है। इसमें क्या हो जाएगा, there is no element, there is no element. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा। अगर इसका आंसर की बात करें हम लोग तो फाई हो जाएगा। तो ये हो गया आपका रिक्त समुच्चय का एग्जाम्पल। किसका हो गया, रिक्त समुच्चय का। इसको हम लोग बोल सकते हैं Empty set. नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग क्या होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग कि collection of natural number less than one, इसका आंसर क्या हो जाएगा, collection of natural number less than one. तो आपको तो पता होगा कि collection of natural number less than one, natural number क्या होता है, सोचने वाली बात है। आप लोगों को तो पता ही होगा नेचुरल नंबर काउंटिंग नंबर को बोलते हैं। किसको बोलते हैं, काउंटिंग नंबर को बोलते हैं। तो काउंटिंग नंबर जो होता है, वो जो नेचुरल नंबर है आपका, वो स्टार्ट होता है वन से। कहाँ से स्टार्ट होता है, वन से स्टार्ट होता है। लेकिन यहाँ पे बात है लेस देन वन, मतलब वन से छोटा। तो वन से छोटा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता है। क्या होता है, नहीं होता है। वन से छोटा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता है। तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा आपका, आप लोग लिख सकते हैं इसको, there is no natural number less than one, so answer is five. या तो आप ऐसे लिखो या इस तरह से लिखो, दोनों सही है आंसर इसका। अब नेक्स्ट देखते हैं एग्जाम्पल आपका कि है कि x such that x square equal to four, x square equal to four where x is odd. क्या है, वेयर एक्स इज ओड। तो जब अब आप बात कर रहे हैं कि x square equal to four तो आना चाहिए, x square equal to four तो आना चाहिए, लेकिन एक्स का वैल्यू क्या ले लिया है, ओड ले लिया है। ओड का मतलब विषम संख्या। क्या हो गया, विषम संख्या हो गया। तो अब देखते हैं हम लोग, कोई ऐसा ओड नंबर नहीं होगा जिसका स्क्वायर करेंगे तो आपका वो फोर हो जाएगा। चेक कर सकते हैं आप लोग, जैसे ओड नंबर लेते हैं हम लोग वन, वन का स्क्वायर करेंगे वन, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। मतलब इसमें भी क्या हो जाएगा, कोई भी ओड नंबर नहीं है जिसमें हम लोग जिसका स्क्वायर कर दे तो वो फोर हो जाएगा। तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, इसका भी आंसर आपका empty set ही होगा। क्या होगा, empty set ही होगा। फिर से हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, collection of odd natural number divisible by two. अब यहाँ पे बात कर रहा है ओड नेचुरल नंबर, मतलब ओड का मतलब होता है विषम, नेचुरल नंबर मतलब प्राकृत संख्या। विषम प्राकृत संख्या जो किससे होगा डिविजिबल, दो से होगा, टू से डिविजिबल होना चाहिए। तब आपको पता है कि ओड नेचुरल नंबर कोई भी नहीं है जो टू से डिवाइड हो जाए। टू से डिवाइड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इवन नंबर हो जाएगा। और जो टू से आपका पूर्णतः डिवाइड नहीं होता है, क्या होता है, डिवाइड नहीं होता, उसी को तो हम लोग बोलते हैं ओड नंबर। तो जब यहाँ पे टू की बात कर दी तो टू से, तो ये डिविजिबल होगा ही नहीं। इसका भी क्या आंसर आ जाएगा, ये भी आपका एग्जाम्पल हो गया empty set का। इसको भी बोलेंगे हम लोग empty set ही बोलेंगे। तो ये है आपका empty set. नेक्स्ट देखते हैं हम लोग टाइप्स इसका। सेकेंड टाइप जो हम पढ़ेंगे वो होता है आपका finite set. सेकेंड टाइप आपका है finite set, जिसको आप लोग परिमित समुच्चय भी बोल सकते हैं। ये सेट होता है क्या, ऐसा सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं, मतलब डेफिनेट नंबर ऑफ एलिमेंट उसमें होना चाहिए।
A set having definite number of elements are called finite set. मतलब वह सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं, वह सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं, उस सेट को हम लोग क्या बोलेंगे, finite set बोलेंगे या परिमित सेट बोलेंगे, परिमित समुच्चय कहेंगे। तो समझ गए होंगे, ये सिंपल है, आसान भी है। तो ये finite set क्या होता है, वह सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं हम, एग्जाम्पल हो गया आपका one two three four up to hundred. तो इसमें क्या है, आपको पता है कि वन से स्टार्ट हो रहा है, हंड्रेड पे खत्म हो रहा है, मतलब इसमें मैक्सिमम कितना एलिमेंट हंड्रेड है, इसको आप लोग काउंट कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, ये finite set हो जाएगा। क्या हो जाएगा, finite set. इसका A B C D X Y Z, इसमें भी पता है क्या है, अल्फ़ाबेट है, छब्बीस लेटर होता है इसमें। ये भी आपका काउंटेबल है, इसको भी आप लोग काउंट कर सकते हैं। तो ये भी हो गया आपका finite set. क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा finite set. अब इसमें जैसे मेन थिंग है, इसमें टाइप्स तो पता चल गया आपको कि finite set होता क्या है। finite set होता क्या है, वह सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं, उसको हम लोग finite set बोलेंगे। अब इसमें होता है कि कार्डिनल नंबर होता है। क्या होता है, कार्डिनल नंबर होता है। कार्डिनल नंबर किसको हम लोग बोलते हैं, कार्डिनल नंबर आपका finite set में ही होता है। किसमें होता है, finite set में। जैसे अब सेट ए है, इसमें सेट ए है, इसमें कितना एलिमेंट है, टोटल हंड्रेड एलिमेंट है। कितना हंड्रेड है, इसमें है ट्वेंटी सिक्स। तो जितना नंबर ऑफ एलिमेंट होता है किसी भी सेट में, उसी नंबर को हम लोग बोलते हैं कार्डिनल नंबर, उस सेट का कार्डिनल नंबर बोलते हैं। तो cardinal number of a finite set, तो all elements of a finite set is called cardinal number of set. मतलब finite set का जितना भी एलिमेंट होगा उसी को हम लोग कार्डिनल नंबर बोला बोलते हैं, उस सेट का कार्डिनल नंबर हो जाता है। तो जैसे हम लोग कोई भी सेट है, मान लेते हैं कि सेट ए है, माना कि ए कोई सेट है, तो इसके कार्डिनल नंबर को एन ए से डिनोट करते हैं, मतलब ये इस तरह से इंडिकेट किया जाता है इसको, कार्डिनल नंबर को। इसका एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग कैसे लिखेंगे इसमें। तो कार्डिनल नंबर का आपका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, जैसे सेट ए है, इसमें कितना है, चार एलिमेंट देख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, इसको हम लोग इस तरह से लिखेंगे N A equal to four. Second example है आपका जिसमें है element A B C D E F, कितना एलिमेंट हो गया इसमें, टू फोर सिक्स। तो इस तरह से हम लोग कार्डिनल नंबर को डिनोट करते हैं। यही हो गया आपका cardinal number of a finite set. अब नेक्स्ट टाइप जो हम लोग देखेंगे infinite set, तो आप लोग इसको सिंपल समझ सकते हैं, वह सेट जो फाइनाइट नहीं होगा, वह सेट जो finite set नहीं होगा infinite set कहलाएगा।
और infinite set को हम लोग अपरिमित समुच्चय कहते हैं। तो लिखें a set having infinite number of elements are called infinite set. वह सेट जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, अनगिनत हो, क्या हो, इन्फिनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो। कोई तो सेट ऐसा होगा जिसका सभी एलिमेंट को आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, तो उस सेट को हम लोग क्या बोलेंगे, infinite set. जैसे बताया गया finite set में क्या था, जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट कर सकते हैं उसको हम लोग finite set बोल रहे थे। उसी तरह से जिसके एलिमेंट को आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, जिस सेट के एलिमेंट को आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, वह सेट हो जाएगा आपका infinite set. तो वही लिखा हुआ, वह सेट जो फाइनाइट नहीं हो, वह सेट जो फाइनाइट नहीं हो infinite set होगा। जैसे एग्जांपल में देखते हैं हम लोग, मानना एक सेट ए है जिसमें एलिमेंट है आपका वन टू थ्री फोर, मतलब नेचुरल नंबर बोल सकते हैं, सेट ऑफ नेचुरल नंबर। ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर आपको पता है ये क्या है, ये इन्फिनाइट है। क्या है, इन्फिनाइट है। इन्फिनाइट है तो मतलब ये अनकाउंटेबल हुआ, जिसको आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं। और जब काउंट नहीं कर सकते तो ये आपका क्या हो जाएगा, infinite set हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्फिनाइट हो जाएगा। उसी तरह से जब इसमें बात करते हैं हम लोग set of all prime number, तो ये भी तो अनगिनत है, ये भी इन्फिनाइट है, ये भी क्या हो जाएगा आपका एग्जाम्पल, infinite set हो जाएगा। ये दोनों क्या हो जाएगा आपका, infinite set हो जाएगा। तो शायद आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि finite set और infinite set क्या होता है। नेक्स्ट टाइप देखते हैं हम लोग अब equal set, जिसको हम लोग समान समुच्चय कहते हैं। और equal set क्या होगा, दो सेट, कोई भी दो सेट, क्योंकि जब भी अब बात आती है कंपैरिजन का तो उसमें दो चीज़ का होना जरूरी है। जब तक आप लोग दो सेट नहीं लेंगे तब तक आप लोग कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं। तो इसमें लिखा कोई भी दो सेट, कोई भी दो सेट जिसका सभी एलिमेंट क्या हो, समान हो, equal set कहलाएगा। कोई भी दो सेट जिसके सभी एलिमेंट इक्वल हो, इक्वल हो और सेम भी हो, वह सेट क्या होगा आपका, equal set होगा। If two set having exactly same elements then the set is said to be equal. अगर दो सेट के सभी एलिमेंट्स एक ही हो तो दोनों सेट समान होगा। अब एग्जाम्पल में देखते हैं हम लोग, जैसे let A and B be two equal set, let A and B be two equal set. तो अब इसमें देखते हैं एग्जाम्पल हम लोग लिए हुए हैं, A equal to one two three four and B equal to three four one one and two. आप लोग जब इसको देखते हैं तो इसमें देखिए क्या है, एक दो तीन चार, इसमें भी क्या है, एक दो तीन चार। प्लेस क्या है, बस प्लेस चेंज आपका, ये चेंज हो सकता है, लेकिन एलिमेंट क्या है, सारा सेम है। इसका एलिमेंट और इसका एलिमेंट दोनों का एलिमेंट सेम है, तो इस सेट को हम लोग बोलेंगे ए इक्वल टू बी, दोनों का एलिमेंट क्या है, सेम है, तो इसको हम लोग ए इक्वल टू बी बोलेंगे। ये हो गया आपका Equal set. अब हम लोग देखेंगे अनइक्वल सेट। तो इसको सिंपली आप लोग समझ सकते हैं, वह सेट जो इक्वल नहीं होगा अनइक्वल होगा। वह सेट जो इक्वल नहीं हो, जो सेट इक्वल नहीं हो, उस सेट को हम लोग बोलेंगे अनइक्वल सेट। क्या बोलेंगे? अनइक्वल सेट बोलेंगे। A set which is not equal is called unequal set. ऐसा सेट जो Equal set नहीं होगा वह क्या हो जाएगा, Equal set होगा। जैसे एग्जांपल में लेते हैं हम कि ए है आपका कोई सेट जिसमें एलिमेंट आपका A B C D and B आपका अनदर सेट है, जो एग्जांपल आपको उसका एलिमेंट है इसमें वन टू थ्री फोर। अब आप लोग देखिए ये दोनों सेट में नंबर ऑफ एलिमेंट तो सेम है, चार सेट, चार एलिमेंट इसमें भी और फोर इसमें भी है, फोर इसमें भी है और फोर इसमें भी है। लेकिन जब बात कर रहे हैं कि हम लोग एग्जैक्टली सेम, क्या बताए तो उसमें finite set में सेम होना चाहिए, Equal set में सेम होना चाहिए एलिमेंट, लेकिन इसमें क्या है आपका अलग अलग हो गया, A B C D one two three four दोनों इक्वल नहीं है। जब दोनों इक्वल नहीं है तो क्या हो जाएगा, अनइक्वल, और अनइक्वल को हम लोग इस तरह से डिनोट करते हैं। तो ये हो गया आपका अनइक्वल सेट, Equal set ये अनइक्वल सेट। नेक्स्ट टाइम हम लोग देखेंगे Singleton set. Singleton set नाम से ही होता है, सिंगल से आप लोग समझ सकते हैं, सिंगल मतलब एक होता है। Singleton set होता है एकक समुच्चय, वह सेट जिसमें एक ही एलिमेंट हो, वह सेट जिसमें एक ही एलिमेंट हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Singleton set बोलेंगे। A set having one and only one elements are called singleton set. समझ गए होंगे आप लोग क्या होगा ये Singleton set, जिसमें एक ही एलिमेंट हो, वह सेट जिसमें सिंगल एलिमेंट हो उस सेट को हम लोग Singleton set बोलेंगे। जैसे एग्जांपल में वन एलिमेंट इसमें भी है, वन एलिमेंट इसमें भी है। अब देखिए इसमें आप लोग कभी कभी Empty set में कंफ्यूजन होगा, तो ये Empty set नहीं है आपका, क्या है, Singleton set होगा। जब आप दोनों को फाई और ये दोनों ब्रैकेट, करली ब्रैकेट और फाई दोनों को एक साथ लिख देते हैं तो आपका हो जाता है ये Singleton set. अलग अलग है तो आपका यह है Empty set, लेकिन जब दोनों को साथ में लिखते हैं तो क्या हो जाएगा आपका, ये Singleton set हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका Pair set, जिसको आप लोग युग्म समुच्चय भी बोल सकते हैं। ये सेट होता है पेयर से नाम होता है, पेयर का मतलब दो होता है, जोड़ा जिसको आप लोग बोलते हैं। इसमें सीधा है, जैसे Singleton set में एक एलिमेंट था उसी तरह से Pair set में दो एलिमेंट होना चाहिए, Pair set में दो एलिमेंट होना चाहिए। A set having only two elements are called pair set. Example हो गया, सेट ए में दो एलिमेंट है ए बी, सेट बी में भी दो एलिमेंट है one minus one, set C में भी दो एलिमेंट है जीरो ए। ये सारा आपका क्या हो गया, Pair set हो गया। क्या हो गया, Pair set होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग Set of set. सेट तो समझ रहे थे, जैसे हम लोग कोई एलिमेंट को लिखते थे, जैसे लेते हैं यहाँ पे एक कोई सेट है एक्स और इसमें एलिमेंट है वन टू, इसको हम लोग सेट बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, Set of set, मतलब इसको फिर से अगर हम बना दे सेट, यही होगा आपका Set Of Set हो जाएगा। जैसे इसमें देखिए वन टू एक सेट है, अगर इसको आप भूल जाते हैं कुछ देर के लिए, ये और ये, ये भी सेट है, ये भी सेट है और ये भी सेट है, लेकिन फिर से अगर इसको एक ब्रैकेट के अंदर बंद कर देते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं Set Of Set. क्या बोलते हैं इसको? Set Of Set बोलते हैं। उसी तरह से ये एग्जाम्पल हो गया बी सेट एक्स, ये सब सारा आपका Set Of Set होता है।